हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पाठ आठ गज़ल जो है माणिक वर्मा जी की जो कविता है उसके स्वाध्याय देखेंगे, उसके प्रश्नोत्तर देखेंगे। पहला प्रश्न है, सूचना के अनुसार कृतियाँ कीजिए। इसमें पहला है गज़ल की पंक्तियों का तात्पर्य। नींव के अंदर दिखो, यह जो प्रश्न है उसके बारे में हमें स्पष्टीकरण देना है। तो हम उत्तर में लिखेंगे, हमें किसी इमारत के शिखर की तरह प्रशंसा प्राप्त न करते हुए नींव की ईंटों की तरह बनना है। हमें प्रशंसा का मोह न रखते हुए अच्छे काम करना चाहिए। सेकंड, आईना बनकर दिखो। इसे हम प्रश्न, इस प्रश्न को हम पूरा भी लिख सकते हैं और इसका उत्तर अब हम लिखेंगे, हमें ऐसा इंसान बनना है कि जिसके सामने कितनी भी मुश्किलें आ जाएं उनका डटकर सामना कर सकें। प्रतिकूल परिस्थिति में विचलित न होते हुए अपनी मंजिल की ओर बढ़ें। ठीक है, प्रश्न दूसरा दिया है हमको, कृति पूर्ण कीजिए। कृति पूर्ण कीजिए में हमें दो बातें बतानी हैं, मनुष्य से अपेक्षाएं क्या-क्या हैं। तो पहली बात हम लिखेंगे मानवीय गुणों को अपनाना, और दूसरी बात हम लिखेंगे निराश और डरे लोगों को आशा की किरण प्रदान करना। प्रश्न तीसरा देखिए, जिनके उत्तर निम्न शब्द हों ऐसे प्रश्न तैयार कीजिए। जैसे भीड़ है तो जब हम प्रश्न तैयार करेंगे तो उस प्रश्न का उत्तर भीड़ यह शब्द आना चाहिए। तो हम प्रश्न क्या तैयार करेंगे, कवि ईश्वर को कहाँ देखना चाहता है। तो हमने इसका उत्तर देखा था, इसके बारे में कविता में कहा गया है कि कवि कहता है कि मैं जब भी भीड़ में किसी को भी देखूँ तो आप ही मुझे दिखो। दूसरा है जुगनू, अंधेरे में प्रकाश की किरण कौन बनना चाहता है। तो अंधेरे में प्रकाश की किरण कौन बनना चाहता है, तो जुगनू। तीसरा है तितली, फूल का रस कौन चूसता है। उस पर हम प्रश्न बनाएंगे, फूल का रस कौन चूसता है, तो उत्तर आएगा तितली। चौथा है आसमान, आंधी तूफान में धूल कहाँ जमकर बैठती है, तो इस प्रश्न का उत्तर आएगा आसमान में। हमने देखा है ना, आंधी तूफान जब आता है तो धूल आसमान में जमकर फैलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पंक्तियों से प्राप्त जीवन मूल्य लिखिए। तो पहला प्रश्न है, आपको महसूस और भीतर दिखो। आपको महसूस से लेकर भीतर दिखो, यहाँ तक की जो पंक्तियाँ हैं उसके बारे में हमें स्पष्टीकरण देना है। तो उत्तर हम लिखेंगे, हम जब हर एक इंसान का दुख दर्द समझेंगे, उन्हें महसूस करेंगे, तो ही हम उनका दुख दर्द दूर कर सकते हैं। ये बात हमने कविता में समझी है, है ना, कि जब हम किसी भी इंसान का दुख दर्द समझेंगे, उन लोगों को अपना समझेंगे, तभी हमें हम उनका दुख दर्द भी दूर करने में सहायक होंगे। ठीक उसी तरह जिस तरह मोमबत्ती का धागा उसी के साथ जलता है, अर्थात धागे को भी मोमबत्ती की जलन महसूस होती है, तभी तो वह भी उसका साथ देता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई ऐसी मुश्किल मुझे अक्सर दिखो, कोई ऐसी शक्ल से लेकर मुझे अक्सर दिखो, यहाँ तक। तो उत्तर हम लिखेंगे, हर इंसान ईश्वर के रूप में हमें दिखाई देना चाहिए। यह संसार इंसानों का सागर है। हे ईश्वर, यदि इन सभी लोगों में से मैं जिसे भी देखूं उसमें मुझे आप ही नज़र आएं। नेक्स्ट है प्रश्न पांचवा, कृति पूर्ण कीजिए। देखिए ये इस प्रश्न में हमें कुछ घटक दिए हुए हैं ना, उनके बारे में लिखना है। गजल में प्रयुक्त प्राकृतिक घटक कौन-कौन से, उनके बारे में हमें लिखना है। तो कौन-कौन से घटक आए हुए हैं, तो आसमान शब्द आया हुआ है, फूल है, सीप है और तितली, यह सभी क्या हैं, प्राकृतिक घटक हैं। इसके बाद है प्रश्न छठवां, देखो कवि के अनुसार ऐसे दिखो। तो हमें पांच बातें लिखना है कि कवि के अनुसार हमें किस तरह दिखना चाहिए। तो पहली बात लिखेंगे है, लिखेंगे कि नींव के अंदर दिखो। दूसरा है मील का पत्थर दिखो। तीसरा है रोशनी बनकर दिखो। चौथा है मोम के भीतर दिखो। और पांचवा है आईना बनकर दिखो। तो यह है हमारा इस स्वाध्याय का, इस पाठ का पूरा स्वाध्याय। आप ये सभी स्वाध्याय पूर्ण कर लीजिए और यदि आपको मेरा यह चैनल अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स हो तो कमेंट्स बॉक्स में डालिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि बहुत सारे बच्चों को इसका फ़ायदा मिल सके।